जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर स्वयंभू। स्वयंभू से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है स्वयंभू जी को, तो इनसे संबंधित आपसे यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर लेकर आए हैं आपके लिए। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएँ, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। वीडियो को लाइक कर लें। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन तो यही बनता है कि अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है तो किसको? स्वयंभू को। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या पूछा जाता है तो देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ से पूछा गया कि स्वयंभू का रचनाकाल माना जाता है, तो इनका रचनाकाल क्या माना जाता है स्वयंभू को? स्वयंभू का जो रचना काल माना जाता है वह क्या माना जाता है? तो सत्रह सात सौ तेरासी ईस्वी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो है, स्वयंभू की कितनी रचनाएं उपलब्ध हैं? तीन, पाँच, चार या फिर छः? तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो और आपका सही आंसर है इनकी तीन रचनाएं जो है उपलब्ध हैं। किनकी? स्वयंभू जी की। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर तीन, स्वयंभू की किस रचना में रामकथा का वर्णन हुआ है? वह रचना आपके लिए बताना है, वह कौन सी रचना है जिसमें रामकथा का वर्णन हुआ है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीन का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है पयुमचरियु। पयुमचरियु आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। स्वयंभू की इस रचना में भक्ति की तन्मयता, काव्य की सरसता एवं प्राकृतिक सौंदर्य का सूक्ष्म वर्णन है। किस रचना में हुआ है यह वर्णन, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चार है, महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि पयुमचरियु आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है आपसे, किस जैन संत को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वह जैन संत कौन है जिनको अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पाँच का विकल्प नंबर डी राइट आंसर स्वयंभू को। स्वयंभू को जो है जैन संत जो है जैन संत को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है, तो स्वयंभू जी को। अगला क्वेश्चन क्या है? स्वयंभू की किस रचना में कृष्ण लीला का वर्णन हुआ है? तो स्वयंभू जी की वह कौन सी रचना है जिसमें कृष्ण लीला का वर्णन हुआ है? तो क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि रिठ नमी चरियु आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। स्वयंभू के किस ग्रंथ को उनके पुत्र त्रिभुवन ने पूरा किया था? तो वह ग्रंथ बताना है कौन सा वह ग्रंथ है स्वयंभू का। तो स्वयंभू जी का वह ग्रंथ माना जाता है पयुमचरियु। जो पयुमचरियु है इस ग्रंथ को पूरा किया था त्रिभुवन ने, उनके पुत्र थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ पूछा गया है, किस आलोचक ने स्वयंभू की अप्रकाशित रचनाओं का संग्रह कर हिंदी काव्यधारा नाम से प्रकाशित कराया था? किसने कराया था ये बताना है। तो वह आलोचक कौन थे? तो वह आलोचक थे कौन? राहुल सांकृत्यायन। तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है?
स्वयंभू के पयमचरियों में कितने कांड में रामकथा की गई है, ये आपको बताना है। तीन कांड में या फिर चार कांड में या फिर पांच कांड में या फिर छह कांड में, ये आप बताइए कितने कांडों में जो है इसकी रचना की गई है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है पांच कांड में। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी यहाँ पर है राइट आंसर। यहाँ पर देखिए ये जो विकल्प नंबर सी है वह आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर दस पूछा है स्वयंभू की रचना पयमचरियों में काव्य शैली है, तो कौन सी काव्य शैली है ये बताना है। क्वेश्चन नंबर दस है और महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर दस का विकल्प नंबर सी, सात चौपाई के बाद एक दोहा, ये जो है आपका सही आंसर है। तो विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार के रचयिता कौन माने जाते हैं? देवसेन, धनपाल, पुष्पदंत या स्वयंभू। तो हिंदी की प्रथम रचना मानी जाती है श्रावकाचार और इसके जो रचना मा-, रचयिता माने जाते हैं वह माने जाते हैं कौन? देवसेन। देवसेन आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। देवसेन कृत श्रावकाचार का वर्ण विषय पूछा गया है, इसमें इसका जो वर्ण विषय है क्या है, तो क्वेश्चन नंबर बारह है और बारह का सही आंसर है। इसका जो वर्ण विषय है वह क्या है, तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, श्रावक धर्म का वर्णन। श्रावक धर्म का वर्णन इसका जो है वर्ण विषय माना जाता है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तेरह है, क्या पूछा है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि रा, रास परंपरा का प्रथम ग्रंथ भरतेश्वर बाहुबली रास के रचनाकार माने जाते हैं देवसेन, धनपाल, शालिभद्र सूरी या स्वयंभू। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का सही आंसर है विकल्प नंबर बी कि भरतेश्वर बाहुबली रास ग्रंथ के जो रचयिता माने जाते हैं शालिभद्र सूरी माने जाते हैं। भविष्यत कहा के रचयिता माने जाते हैं, तो बिल्कुल सही राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका। क्वेश्चन नंबर चौदह का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भविष्यत कहा के रचयिता माने जाते हैं धनपाल, तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। देवसेन कृत श्रावकाचार में कुल दोहे हैं दो सौ दो, तीन सौ, दो सौ पचास, तीन सौ तीन। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और पंद्रह का राइट आंसर है दो सौ पचास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही दो सौ पचास आपका राइट आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सोलह है, किस जैन संत को अपभ्रंश का पाणिनि कहा जाता है? देखिए अभी अपभ्रंश का वाल्मीकि पूछा था कि किस जैन संत को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है, तो वह स्वयंभू को कहा जाता है। अब पूछा है कि अपभ्रंश किस जैन संत को अपभ्रंश का पाणिनि कहा जाता है, तो वह पुष्पदंत सॉरी हेमचंद्र जी को कहा जाता है। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर सत्रह, शालिभद्र सूरीकृत भरतेश्वर बाहुबली रास में कुल छंद हैं, इसमें छंद पूछा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसमें कितने छंद हैं, तो सत्रह का सी राइट आंसर है दो सौ पाँच छंद बताए गए हैं इसमें, बिल्कुल सही। कुमार पाल काव्य के रचयिता माने जाते हैं सोमप्रभ सूरी, धनपाल, शालिभद्र सूरी या स्वयंभू। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है, और अठारह का राइट आंसर है सोमप्रभ सूरी, आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर होगा। तो बिल्कुल सही, यहाँ पर अपन ने देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर किए हैं कि जो अपभ्रंश का वाल्मीकि कहे जाते हैं स्वयंभू, स्वयंभू से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट किए। अगले वीडियो में देखेंगे कि अपभ्रंश का व्यास कहा जाता है पुष्पदंत जी को, इनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। इसी तरह की आपको जो पूरे कवि जो लेखक हैं उनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं उनसे संबंधित आपको यहाँ पर वीडियो में लेकर आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ पर सबसे पहले पहुंचे, नोटिफिकेशन। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।